Hello and welcome to another lecture of mathematics for class 9 exercise 1.4 का question number 12 second part आज इस lecture में हम solve करेंगे first part हमने पिछले lecture में solve कर लिया था अगर वो ने ही देखा है तो चैनल विजिट करें आज हम करेंगे second part question number 12 का question number 12 में है if c is equal to a b c d एक matrix दिया वा है matrix c show that c transpose का transpose is equal to c यह हमने show कराना है तो किस तरह करेंगे यह हम के एक matrix दिया वा है matrix c उसका हमने दो बार transpose लेना है और उससे जो answer आना चाहिए वो वापस whole transpose क्या कर लिया अब हमने के हमने c की जगा जो matrix c था वो put कर लिया फिर transpose ले लिया फिर whole transpose टीक तो पहले हम यह अंदर वाला transpose लेंगे सो transpose में क्या होगा कि rows और columns interchange हो जाएंगे एक दूसरे में row column में change हो जाएगा और जो columns है वो rows बन जाएंगे तो यह first row बन जाएगा first column second row बन जाएगा second column यह वाला transpose यह वाला transpose हमने ले लिया इस matrix पे तो यह matrix बन गया और यह उसी तरह transpose आ गया है अब हमने क्या करना है कि यह matrix आ गया हमारे पास अब हमने इस पे दुबारा transpose लेना है तो दुबारा वही प्रासेज होगा कि rows interchange हो जाएंगे columns के साथ rows से column बन जाएंगे और column से rows बन जाएंगे तो यह first row जो है यह first column बन जाएगा and second row second column बन जाएगा transpose लेने के बार यह matrix आ गया हमने question में क्या proof करना था कि matrix C पे दो बार transpose लेने से वापस C matrix आना चाहिए तो दो बार हमने transpose ले लिया अब हम देखेंगे के यह matrix C के equal है कि नहीं सो matrix C क्या था? A, B, C, D और जब हम C जब हमने C पे दो बार transpose ले लिया तो उससे जो matrix बन गया वो है A, B, C, D यनि के दोनों बिलकुल same है equal है तो इसकी जगा हम लिख लेंगे matrix C तो यह proof हो गया कि matrix C पे दो बार transpose लेने से वापस matrix C आएगा तो यह proof हो गया बिलकुल ही simple question था ना इसमें कोई multiplication थी ना addition वगएरा सिर्फ transpose लेना था इसमें दो बार transpose लेना था मेटर C पे ट्रांसपोस किस तरह लेते हैं के जो rows होते हैं वो change हो जाते है columns में और columns change हो जाते है rows में rows और columns एक दूसरे में interchange हो जाते हैं तो अगर इसमें कोई मसला हो कोई बात समझ नहीं हो तो कमेल में बता दीजिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए